Hello friends, welcome back to my channel fun classes by Aarna. तो आज हम इस वीडियो में हिंदी में शब्द और वर्ण पढ़ेंगे। हमने ये ऑलरेडी आधा पढ़ लिया है, आज हम शब्द से स्टार्ट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम रीड कर लेते हैं, फिर हम समझेंगे। दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। शब्दों के तीन भेद होते हैं। फ्रेंड्स, ये तो हमें पता है, जो शब्द होते हैं वो दो या दो से अधिक वर्ण के साथ बनता है। ठीक है, एक शब्द दो या दो से अधिक वर्ण के साथ बनता है। सार्थक समूह मतलब उनके ग्रुप को शब्द कहते हैं। शब्द तीन तरह के होते हैं, तीन भेद होते हैं। उत्पत्ति के आधार पर, रचना या बनावट के आधार पर और प्रयोग के आधार पर। ये तीन इनके टाइप होते हैं। अभी हम इनको पढ़ते हैं, इनका क्या मतलब है। उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर शब्द चार प्रकार के होते हैं। उत्पत्ति के आधार में देखिए, शब्द तीन प्रकार के होते हैं टोटल, और उसमें से जो प्रकार होते हैं उत्पत्ति के आधार पर भी चार प्रकार के और होते हैं। उसमें होते हैं तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। देखिए, तत्सम में क्या होता है? संस्कृत भाषा के जिन शब्दों को हिंदी में ज्यों का त्यों प्रयोग किया गया है उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं, जैसे आत्मा, पुस्तक, नदी, नदी, सत्य आदि। तो फ्रेंड्स, तत्सम का क्या मतलब होता है? संस्कृत भाषा में जो शब्द होते हैं उनको ज्यों का त्यों, यानी कि जैसा का जैसा का तैसा, बदलते नहीं है। जैसे अगर आत्मा लिखा है, संस्कृत में वर्ड्स तो होते हैं ना, आत्मा, पुस्तक, नदी, सत्य आदि। तो जैसे आत्मा है तो हम उसको चेंज नहीं करते, हम कुछ भी उसमें चेंज नहीं करते, हम आत्मा को उसी तरीके से लिख देते हैं जैसे वो लिखा हुआ है। तो उसको हम कहते हैं तत्सम, यानी कि ओरिजिनल, जैसा है वैसा ही लिखते हैं। तद्भव में क्या होता है? चेंज फॉर्म, यानी कि संस्कृत भाषा के जिन शब्दों का रूप बदलकर हिंदी में प्रयोग किया जाता है उन्हें तद्भव शब्द कहते हैं, जैसे घी, दही, माथा, आग आदि। अब क्या होता है, तद्भव जो होते हैं संस्कृत भाषा के जो शब्द रूप बदल कर लाए जाते हैं, जैसे तत्सम जो होते थे उनको चेंज नहीं करते थे, आत्मा है तो आत्मा ही लिखते थे। इसमें क्या होता है, शब्दों का रूप बदलकर हिंदी में प्रयोग होता है, यानी कि यूज़ होता है। जैसे कि घी, घी है, ये हिंदी में इसको घी बोलते हैं, पर संस्कृत में इसे घृत बोलते हैं। ये इस तरीके से ये एग्जाम्पल्स हैं। जैसे कि संस्कृत के जो वर्ड्स हैं उनको बदलकर हिंदी में प्रयोग किया गया है तो वो होंगे तद्भव। उसके बाद आते हैं देशज। संस्कृत भाषा को छोड़कर देश के अन्य भाषाओं से लिए गए शब्दों को देशज शब्द कहते हैं, जैसे ईंट, गाड़ी, पापड़, भिंडी आदि। तो फ्रेंड्स, देशज का क्या मतलब होता है? रीजनल, यानी कि संस्कृत भाषा से देशज शब्द नहीं ले जाते, संस्कृत भाषा से संस्कृत भाषा को छोड़कर देश की जितनी भी अन्य भाषाएँ उनसे ले सकते हैं, बट संस्कृत भाषा से देशज शब्दों को हम नहीं लेते। जैसे कि ईंट, गाड़ी, पापड़, भिंडी आदि, ये कोई भी संस्कृत का वर्ड नहीं है, तो इनको हम संस्कृत भाषा को छोड़कर लेते हैं देश की अन्य भाषाओं से। फिर आते हैं विदेशज। जिन शब्दों को दूसरे देशों की भाषाओं से लेकर प्रयोग किया गया है उन्हें विदेशज शब्द कहते हैं, जैसे स्कूल, पेंसिल, आइसक्रीम, ज़रूरत, रिश्वत आदि। अब देशज में क्या होता था, भले संस्कृत भाषा को छोड़ दो, बट हमारी जितनी हिंदी, इंग्लिश जो भी भाषा हमारे देश में चलती है इंडिया में, उनकी भाषाओं से वर्ड लिए गए थे। पर विदेशज में क्या होता है, दूसरे दूसरे देशों की भाषाओं से वर्ड्स लिए जाते हैं और फिर उनको यूज़ करते हैं, जैसे स्कूल, पेंसिल, आइसक्रीम, ज़रूरत, रिश्वत आदि। ये सब हिंदी में तो नहीं होते। स्कूल हिंदी का वर्ड है नहीं है, हिंदी में तो उसको विद्यालय कहते हैं। तो इस तरीके से विदेशज वर्ड्स होते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हमने यहीं तक पढ़ा है। आगे का हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी हिट करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.